बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी chicken shawarma की रेसिपी जो कि बहुत ही आसानी से बन जाएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने एक बोल के अंदर 250 ग्राम चिकन ऐड कर दिया है। चिकन को मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया था। अब इसके अंदर आपने हाफ कप योगर्ट ऐड कर देनी है। आप चाहें तो इसको थाई बोनलेस में भी बना सकते हैं। यहाँ पर मैं इसके लिए ब्रेस्ट पीस इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको आपने एक एक इंच के पीसेस में कट कर लेना है। अब इसके अंदर आपने स्पाइसेस ऐड करनी है, जिसमें आपने वन टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देना है। वन टेबल स्पून आपने इसके अंदर टिक्का मसाला ऐड कर देना है। अगर टिक्का मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। हाफ टी स्पून इसमें कुटी हुई लाल मिर्चें जाएंगी। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर जाएगा। वन टेबल स्पून इसके अंदर आपने ज़ीरा पाउडर ऐड कर देना है। हाफ टी स्पून इसके अंदर नमक शामिल कर दें। क्वार्टर टी स्पून इसके अंदर आपने हल्दी शामिल कर देनी है। दो अदद लेमन का जूस इसके अंदर ऐड कर दें। वन टेबल स्पून ही आपने इसके अंदर चॉप किया हुआ लहसुन ऐड कर देना है। लहसुन का फ्लेवर चिकन के अंदर बहुत ही मज़े का आएगा। अब आपने इन सारी स्पाइसेस को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। फिर इसको आपने आधे घंटे के लिए कवर करके रख देना है ताकि सारी स्पाइसेस अच्छी तरह से चिकन के अंदर मिक्स हो जाएं। यहाँ पर मैं इसको कवर करके आधे घंटे के लिए रख रही हूँ। दूसरी तरफ मैंने पैन के अंदर टू टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है। जैसे ही ऑयल हल्का सा गर्म हो जाएगा इसके अंदर आपने चिकन वाला मिक्सचर ऐड कर देना है। चूल्हे की फ्लेम हमने लो पे ही रखनी है। लो फ्लेम पर ही हमने इसको कुक करना है ताकि चिकन हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पर आपने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब इसके अंदर आपने थोड़ा सा पानी शामिल करना है। ज़्यादा पानी इसके अंदर आपने ऐड नहीं करना। तकरीबन इसके अंदर आपने टू टू थ्री टेबल स्पून पानी के ऐड कर देने हैं। पानी ऐड करने के बाद आपने इसको मिक्स करना है और इसको आपने कवर करके तकरीबन 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखना है ताकि चिकन अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पर मैं इसको कवर करके 10 मिनट के लिए रख रही हूँ। 10 मिनट के बाद मैं आपको चेक करवा देती हूँ। ये देखिए यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं, पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है और हमारी चिकन जो है वो भी काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। अब आपने स्पैचुला की मदद से चिकन के पीसेस को मज़ीद थोड़ा सा छोटा छोटा कर लेना है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी chicken shawarma बनेगा। घर पर ही आप बहुत ही आसानी के साथ बाज़ार के जैसा chicken shawarma रेडी करेंगे। अब यहाँ पर चिकन जो है वो रेडी हो चुकी है। अब इसके अंदर आपने हाफ कप चॉप की हुई प्याज ऐड कर देनी है। प्याज को आपने ऐसे ही काटना है जैसे हम आमलेट के लिए छोटा छोटा काटते हैं। प्याज ऐड करने के बाद आपने इसको मिक्स करना है। चूल्हे की फ्लेम अभी भी लो पे ही है। जैसे ही प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी तो आपने इसके अंदर हाफ कप चॉप की हुई शिमला मिर्च ऐड कर देनी है। शिमला मिर्च ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डाल दीजिएगा, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब दोनों चीज़ों को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसको कवर करके आपने लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए रखना है ताकि ये अच्छी सी सॉफ्ट हो जाएं।
यहाँ पर कवर किए हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए पाँच मिनट के बाद बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब आपने चूल्हे की फ्लेम ऑफ कर देनी है। अब हमने इसके अंदर चंद चीज़ें और ऐड करनी है और वो क्या है वो भी मैं आपके साथ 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 शेयर करती चलूँगी। यहाँ पर हम मिक्सचर को कर देते हैं एक साइड पर और इसके ऊपर अब हम डालेंगे हाफ कप स्लाइसेस में कटी हुई चॉप की हुई कैबेज, बंद गोभी। हाफ कप ही आपने इसके अंदर चॉप किए हुए टमाटोज़ ऐड कर देने हैं। देखिए माशाल्लाह से कितने हैप्पी हैप्पी हमारे टमाटोज़ लग रहे हैं, बिल्कुल रेड कलर के हैं। अब इसके अंदर आपने वन कप क्यूकम्बर ऐड कर देना है। क्यूकम्बर का टेस्ट इसमें बहुत ही मज़े का लगता है। इसके मैंने छिलके रिमूव नहीं किए, अगर आप चाहें तो इसके छिलके रिमूव कर सकते हैं। अब हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप चाहें तो इसके ऊपर एक अदद लेमन का जूस भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने पैन को लगा दिया है मक्खन, जिसको मक्खन लगाना कहते हैं ना, वो वाला मक्खन मैंने इसको लगा दिया है, तकरीबन हाफ़ टी स्पून था। अब हमने इसके ऊपर पीटा ब्रेड रखी है, शवारमा ब्रेड भी इसको आप कह सकते हैं। अब इसको आपने दोनों साइडों से सेक लेना है। इसको आपने लाइट गोल्डन कलर तक सेकना है। ये देखिए एक साइड से इसका कलर जो है वो बहुत ही अच्छा सा आ चुका है। इसी तरह से आपने इसको दोनों साइड से गोल्डन कर लेना है। यहाँ पर वन पीटा ब्रेड हमारी रेडी हो चुकी है। सेकंड को भी हम इसी तरह से गोल्डन करेंगे। दोनों अच्छी तरह से सिक चुकी हैं। तो चलिए फटाफट से शवारमा रेडी कर लेते हैं। बहुत सारी आपने इसके ऊपर लगानी है केचप, क्योंकि केचप बच्चों को बहुत ही पसंद होती है। अब इसके ऊपर आपने मिक्सचर रखना है। फिलिंग आपने इसके ऊपर थोड़ी सी ज़्यादा ही रखनी है। अब इसके ऊपर आपने मेयोनीज़ स्प्रेड कर देनी है। मेयोनीज़ आप सिंपल भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं टिक्का मेयोनीज़ इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि इसका फ्लेवर जो है वो बहुत ही मज़े का होता है। अब इसको आपने बटर पेपर के साथ अच्छी तरह से कवर कर लेना है ताकि बच्चे और बड़े इसको ईज़िली जो है वो कैरी कर सकें। ये देखिए हमने इसको अच्छा सा रोल कर लेना है ताकि इसकी फिलिंग बाहर ना निकले। इसके साथ ही व्यूवर्स, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर हमारा मज़ेदार सा chicken shawarma बिल्कुल रेडी हो चुका है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको बहुत ही पसंद आएगी। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।